कॉंग्रिस ने यूपी के संभल से भी महिला चहरा निदा एहमद पर भरोसा जताया है और निदा की सीधी टककर संभल के समाजवादी टिकेट से लगातार पांच बार विधान सभा पहुँचने वाले इकबाल महमूद से है निदा एहमद टीवी पत्रकार रही है और पत्रक पत्रकारिता से सियासत के स्योड़ी पर कदम रखने वाली निदा एहमद को भी प्रियंगा गांधी के नारे लड़की हूँ लड़सक्ती हूँ की ताकत मिली है एक क्राइम रिपोटर के तौर पर अपने करियर की शुरुआत करने वाली निदा एहमद आज नेता के तौर समाज को सुधारने का दावा कर रही हैं कि जहाँ पर आपका जन्म हुआ हो जहाँ पले बड़े हो जहाँ पर 12 कलास तक कि आपने पढ़ाई की हो वहाँ के लोगों के लिए आपको कुछ करने का मौका मिले तो मुझे ही नहीं मुझे लगता है पुरुफ के सब को आगया आना चाहिए और अपने जब बात हो अपने छेदर के विकास की तो हर किसी को बढ़ चड़ कर उसमें हिस्सा लेना चाहिए संभल सीट पर महिला प्रत्याशी को चुनाओ मैदान में उतारने की बात कॉंग्रस हाई कमान ने दो महीने पहले ही साफ कर दी थी और संभल की ही रहने वाली टीवी पत्रकार निदा एहमद में कॉंग्रस का दामन थामा तो उनके टिकेट का एलान भी साथी कर दिया गया संभल सीट समाजवादी पार्टी का बेदिकिला है जहां 1996 से लगातार समाजवादी पार्टी के एकबाल महमूद विधायक है ऐसे में निदा के लिए सीच पर फाइट टफ होने जा रही है लाओं को देना था और दूसरा ये कि अभी तक जो मेरा राजनीतिक करियर तो मेरा अभी नहीं है शुवात है इसकी लेकिन आप जितना ऐजे फ्रेंड मुझे जानते हैं दोस्की तरह जानते हैं या फिर सहयोगी की तरह जानते हैं तो आपको भी अंदाज़ होगा कि मेरा जो मिजाज है या मेरी जो आदत है वो है कि कैसे भी लोगों का हम भला कर सकें कैसी भी अगर किसी की परिशानी है तो उसे हम दूर कर सकें तो मेरे संभल की लोग जो तीस साल से खुद को ठगा सा महसूस कर रहे हैं लेकिन उनके सामने दिक्कत ये थी मजबूर ये थी अप का तूपर वाला करेगा शादी के बाद पढ़ाई पूरी कर टीवी पत्रकारिता में अपना अलग मुकाम हसल करने वाली निदा पर प्रियंगा गांधी ने अपने भरुसे की डोर थमाई है अब देखना दल्चस्प होगा कि जनता निदा पर कितना विश्वास जताती है बेर रपोर्ट म्स24